नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने YouTube channel study 99 percent पर। दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग एकिक नियम का दो क्वेश्चन करेंगे जो आपके दैनिक जीवन में भी ऐसे सवाल प्रयोग होते हैं। तो दोस्तों देखिए, पहला सवाल है आपका, पंद्रह किताब का दाम चार सौ पचास रुपये है तो एक किताब का दाम बताइए। तो दोस्तों देखिए, इसमें क्या है, क्या रहा है प्रश्न में कि पंद्रह किताब का दाम चार सौ पचास रुपया है तो एक किताब का। तो दोस्तों जब भी एक किताब का आपसे दाम पूछे तो आप क्या करेंगे कि देखिए दिया है कि पंद्रह किताब का चार सौ पचास रुपये, तो सबसे पहले लिखेंगे चार सौ पचास, ठीक है। और इसके बाद क्या करेंगे, एक का पूछ रहा है तो इसमें पंद्रह से भाग देंगे, ठीक है दोस्तों। तो देखिए पंद्रह किताब का दाम दिया है चार सौ पचास रुपये, तो चार सौ पचास रुपये में पंद्रह से भाग देंगे। तो दोस्तों देखिए कितने बार भाग जाएगी, इसमें देखिए पंद्रह का पाड़ा पढ़ेंगे तो तीन बार में पैंतालीस आ जाएगा, ठीक है। पंद्रह के कम पंद्रह, पंद्रह तिया पैंतालीस, यहाँ पर कितना हो जाएगा तीन और जीरो कितना हो जाएगा तीस। यानी कि दोस्तों एक किताब का दाम कितना रुपये हुआ, तीस रुपये। अब दोस्तों देखिए दूसरा का सवाल है उसी तरह का कि इसमें दिया है सत्रह कलम का दाम तीन सौ चालीस रुपये है तो एक कलम का दाम बताइए। तो जब भी एक का पूछे, एक वस्तु का दाम पूछे तो आप भाग करेंगे कितने रुपये, जितना रुपया है तीन सौ चालीस रुपये और कितने का सत्रह का, तो इसमें सत्रह से भाग दे दीजिए। तो दोस्तों क्या हो जाएगा आपका, देखिए देखिए क्या करेंगे, तीन सौ चालीस में सत्रह से भाग दे देंगे तो सत्रह का पाड़ा पड़ेंगे, सत्रह एकम सत्रह, सत्रह दूना चौंतीस, यहाँ पर कितना हो जाएगा दो और जीरो हो जाएगा बीस। यहाँ पर कितना रुपया हुआ दोस्तों, बीस रुपये, यानी एक कलम का दाम बीस रुपये है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको दोनों सवाल एकदम अच्छे समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जय हिंद।